सब का फेवरेट फेस्टिवल एस्पिसल आज काजु कतली बनाने जा रहे हैं जो बहुत ही आशान तरीके से हम घर पर बनाएंगे और बिल्कुल मार्केट वाली चलिए इसे बनाते हैं इसके लिए हम दो कप काजु लिये हैं और दो कप काजु में एक कप चीनी लेंगे और एक कप चीनी और एक कप पानी लेंगे काजू को सबसे पहले हम पीस लेंगे इसे हम बारीक पॉडर बनाना है दो कप काजू को हम गरेंडर में पीस कर इसके पॉडर तियार कर लेंगे इसे रुक रुक कर चलाएंगे नहीं तो इसमें से तेल रिलीज हो जाएगी देखिए इस तरह के बिल्कुल पॉडर हमारे तैयार होने चाहिए अब कड़ाही चरहा कर इसमें एक कप चीनी डालेंगी और उसी कप से एक कप पानी डालेंगे पानी डालने के बाद हम इसे घुलने तक पकने देंगे हमें बिल्कुल इसकी चास्नी नहीं बनानी है हम इसे बस 3-4 मिनट में चीनी आशाने से घुल जाएगी तब तक हम इसे पकाएंगे चीनी के घुलते ही हम इसमें जो पॉडर बनाकर काजू की रखे हैं उसे हम थोड़ी थोड़ी करके डालेंगे चीनी जब अच्छे से मिल्ट हो जाए तब हम थोड़ी थोड़ी काजू के फॉडर डालकर इसे मिक्स करेगे और हम हमें बिल्कुल इसके लम्च वुग्णा नहीं रहने चाहिए मिटियम फ्रेम पर इसे हम चलाते हुए मिक्स करेंगे और तब तक मेक्स करेंगे जब तक कि इसके सारे गुठले, लम्स वगरा समाप तो न हो जाए आप इसको लगभग इसमें बनने में समय दस मिनट लगेंगे इसे बिल्कुल चलाते हुए ही पकाएं नहीं तो ये अंदर चिपक जाएगी और अच्छी नहीं बन पाएगी इसलिए हम इसे बिल्कुल चलाते हुए पकाएंगे बहुत कम समय में ये मिठाई बन जाती है और घर पर बिल्कुल ताजी और शुद मिठाई होती है और इसमें दो ही चीज का इस्तमाल होता है चीनी और काजू बस दो चीज मिलाकर हम इतनी स्वादिष्ट मिठाई घर पर बना सकते हैं जो आप विश्वास नहीं करेंगे घी लगती है लेकिन बहुत कम मात्रा में और इसे पकने में भी जाता समय नहीं लगती है देखिए अब ये पेश्ट जो है कराही में छोड़ रही है जब ये पुरी तरह से कराही छोड़ने लगे तब तक हम इसे चलाते हुए पकाएंगे और इसे बस इस स्टेज में हम गैस के फ्लेम को आफ कर देंगे और इसे मिक्स करके हम इसे ग्रीस की हुई थाली में प्लट लेंगे थाली को हम घी से ग्रीस करेंगे और रेडी रखेंगे चुकि इस प्रोसेस में बहुत ही हमें जटपट करना होता है नहीं तो यह अगर ठंडा पूरी तरह से हो गई तो जम जाएगी देखिए जब इस तरह रीवन कर्णिशन में आ जाए तब हम गैस की फिलेम को आफ करके और थाली में ट्रांसफर कर लेंगे थाली में डालने के बार इसे दो मिनाट रेस्ट करने देंगे तब तक बटर पेपर को घी से ग्रीस कर लें अब इसे कट फोल्ड मेथट से हम इसे मिलाएंगे और इसको हम तब तक मिलाएंगे जब तक यह डो का सेप न ले ले यह जब अच्छे से पूरी तरह मिक्स होते होते यह डो की से पने लेगी अब हम इसमें यहां पर एक चमस घी अट करेंगे घी अट करने से यह काफी शॉप्ट बनी रहेगी और यह हाड नहीं होगी इसलिए हम घी का इस्तमाल यहां पर करेंगे और इसे उसी तरह का फोल्ड मेथट से इसे हम चलाते हुए डो की सेप तक हम करेंगे इसमें लगभग 3-4 मिनट लगते हैं यह आशानी शेप 3-4 मिनट में डो की सेप ले लेगी देखिए डो की सेप में आब आ गई है और हातों से पकड़ भी सकते हैं इतना गर्म है ज्यादा गर्म भी नहीं है ज्यादा ठंदा भी नहीं है बस इतना है कि हम हातों से इसे हिलाते हुए इस तरह पकड़ लेंगे अब ग्रीस की हुई बटर पेपर पर इसे फैला लेंगे इस पेचुला की मदद से इसे हम फैला लेंगे इसे हम अच्छे से चारो तरफ से दाबती हुए शेप दे देंगे और अब इसे बेरन की सहायता से इकवल कर लेंगे ताकि कहीं पर मूटी कहीं पर पतली न रहे इसकी ठीकनेस आप अपने अनुसार रखें और इसे एस्पेचुला की मदद से आप इसक्वाइर शेप दे दे ताकि इसे काटने में बर्फी शेप में आशानी हो चुकि हमें मार्केट जैसी एकदम कटिंग करना है तो हम इसे स्क्वाइर शेप में करके काटेंगे तो इसकाफी अच्छे से कटेगी अब हम इसे स्क्वाइर शेप दे दिये हैं आप इस पर फेस्टिवल स्पेसल है इसलिए चांदी का वर्क लगा दे ताकि देखने में अट्रेक्टिव लगे आप इस तरह भी बना सकते हैं लेकिन थोड़ा वर्क लगा कि मार्केट वाला लुक आ जाएगा इसलिए हम इस पर चांदी का वर्क लगा रहे हैं चांदी के वर्क को आप मार्केट से भी ले सकते हैं या पिर ओनलाइन भी इस आप प़र्चेज कर सकते हैं ओप एक धंटे सेट होने के बाद हम इसमें कतका निशान लगाएंगे और इसे आप मन जहाँ सेट में काट सकते हैं हम इक्वल होने के चलते इसे स्केल की सहायता से काट रहे हैं आज हम इसे दो सेट में काट रहा हैं एक बड़फी और एक स्क्वार में काटे हैं आपकी जैसी मर्जी हो आप इसे काटे और इसे मर्जाहा सेट दे कर आप इसे रख सकते हैं एक घंटे के बाद हम इसे इसमें से निकालेंगे ये पूरी तरह अच्छी तरह से सेट हो और इसे बिल्कुल फ्री जुरीज में नहीं रखना है ये बाहर में ही रखने से आशानी से शेट हो जाती है देखिए एक घंटे के बाद ये बिल्कुल शेट हो चुकी है अब हम इसे एक निकाल कर आप हो दिखलाते हैं इतनी अच्छी बढ़फी बनी है देखिए काफी एकदम मार्किट वाली और बिल्कुल सक्त भी नहीं है अब हम इसे फेस्टिवल इस्पिसल है इसलिए सजा कर दिखला रहे हैं आप इसे मन चाहें सेप में सजाएं फेस्टिवल में पेस करें बहुत ही श्वादिश्ट और बहुत ही अच्छी बढ़फी लग इसलिए आप इसे एक बार हमारे बताए हुए तरीके से घर पर बनाएं खाएं और अपने कॉमेंट्स हमें लिख कर भेजें आपकी कॉमेंट्स का हमें इंतजार रहेगा इतनी देर तक हमारी वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद